हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में clubbing of Income को डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही clubbing of Income से रिलेटेड जितने भी प्रोविज़न income tax act में दिए गए हैं उन सारे प्रोविज़न्स को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं clubbing of Income का मतलब क्या होता है। तो देखिए नाम से क्या समझ में आ रहा है, इनकम को क्लब करना है, ठीक है। सो क्लबिंग का मतलब होता है कंबाइनिंग। आप जोड़ रहे हो, क्या जोड़ रहे हो, इनकम जोड़ रहे हो, फिर कहाँ पे जोड़ना है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि जब हम इनकम क्या करते हैं, दूसरों की इनकम को एसएससी की इनकम बना देते हैं, तो उसी को हम कहते हैं clubbing of income. So clubbing of income means including the income of any other person in assessee's total income. अब यहाँ पे देखिए एसएससी क्या हो गया, एसएससी की डेफिनेशन income tax act में दी गई है, पर वैसे समझिए इन शॉर्ट तो एसएससी वो पर्सन होता है जिसको टैक्स देना है, जिसकी टैक्स लाइबिलिटी आप कैलकुलेट कर रहे हैं, है ना, जिसका पूरा टैक्स का कैलकुलेशन हो रहा है, जिसकी इनकम टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट की जा रही होगी, उसको हम यहाँ पे एसएससी बोल रहे हैं। तो कहा जा रहा है कि जो एसएससी की मतलब जिसको टैक्स देना है, जिसकी टैक्सेबल इनकम आप कैलकुलेट कर रहे हैं, जब उसकी टोटल इनकम में, जब उसकी जो इनकम हम कैलकुलेट कर रहे हैं उस इनकम में हम किसी दूसरे पर्सन की इनकम को ऐड कर देते हैं तो उसको हम कहते हैं clubbing of Income. मतलब कैलकुलेशन हो रही थी मिस्टर ए की और मिस्टर ए की सारी इनकम कैलकुलेट की जा रही थी कि मिस्टर ए को कहाँ कहाँ से पैसे आ रहे हैं, और हमने मिस्टर ए की इनकम में मिस्टर सी की इनकम को लाके ऐड कर दिया। ये क्यों किया, उसके पीछे भी रीजंस हैं, उसी के बारे में सारे प्रोविजंस दिए जाएंगे कि कब हम क्यों ऐसा करते हैं। लेकिन मिस्टर ए की इनकम हमने मिस्टर सी की जो इनकम ऐड कर दी ना, that is called clubbing of income. तो दूसरे की इनकम को जब हम एसएससी की इनकम में ऐड ऑन कर देते हैं तो उसको हम कहते हैं clubbing of Income. अब समझिएगा ये काम क्यों हो रहा है और ये प्रोविज़न आप क्यों पढ़ने जा रहे हैं। बेसिकली होता क्या है कि टैक्स इवेजन जैसी चीज़ों के लिए, मतलब टैक्स को, टैक्स से बचने के लिए, टैक्स की जो चोरी आप कहते हैं ना, टैक्स की चोरी जो लोग करते हैं, तो वो समटाइम्स क्या करते हैं, टैक्स से बचने के लिए ना अलग-अलग रास्ते अपनाते हैं। तो वो उसमें से कुछ रास्ते ऐसे हैं जिसको हम इनकम टैक्स अथॉरिटी समझ चुकी है और उसमें उन्होंने क्या कह दिया, उन सारे के लिए ही एक प्रोविजंस बना दिया जिसको कहते हैं clubbing of Income. तो उन करते क्या है लोग कि उनको इनकम टैक्स देना ना पड़े, इसीलिए वो क्या करते हैं, अपनी इनकम को किसी दूसरे के हाथ में दे देते हैं, मतलब अपना, अपनी चीज़ें, अपनी प्रॉपर्टी को किसी दूसरे को ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिससे कि ये हो जाए कि भाई वो तो मेरी इनकम ही नहीं है और हमारी इनकम कम कैलकुलेट हो और हमें टैक्स कम देना पड़े, और बाद में जिसको ट्रांसफ़र किया उससे वो वापस ले लेते हैं, तो टैक्स तो बच जाते हैं, इसी को कहते हैं टैक्स की चोरी कर रहे हैं वो। तो इनकम टैक्स अथॉरिटी ऐसे सिनेरियोज को समझते हुए ये प्रोविज़न लाई और उन्होंने क्या सिचुएशंस बताया कि अगर आप ऐसी ऐसी सिचुएशन में आप इस तरह से किसी को इनकम ट्रांसफ़र करेंगे ना, तो हम नहीं मानेंगे कि वो दूसरे की इनकम है, हम तो यही मानेंगे कि वो इनकम किसकी है, आपकी है। और जब हम आपकी इनकम टोटल कैलकुलेट करेंगे ना, तो उन सारी इनकम को आपकी इनकम का पार्ट बना देंगे।
इसीलिए clubbing of Income का, अ, सेंस आया, ये प्रोविज़न आया है, राइट। तो जब लोग टैक्स से बचने के लिए ये सारा काम करते हैं तो उस सिचुएशन को बोल दिया गया कि अगर ऐसा कुछ होगा तो उस केस में दूसरे की इनकम नहीं होगी, वो इनकम तो आप ही की मानी जाएगी, राइट। तो अब हम इस चीज़ को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो इनकम टैक्स एक्ट ने क्या किया, कुछ सिचुएशंस को स्पेसिफाई कर दिया। उन सिचुएशन, वो सिचुएशंस वही हैं जिन सिचुएशंस में वो, अ, इनकम टैक्स अथॉरिटी क्या करेगी, दूसरे की इनकम को एसएससी की इनकम बना देगी। होने, हो रही है दूसरे की इनकम, लेकिन क्या कहेगी कि ये एसएससी की इनकम है और एसएससी की इनकम में उसको ऐड कर देगी और टैक्स भी किसको देना पड़ेगा, फिर एसएससी को देना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि वो सिचुएशन कौन-कौन सी है, राइट। तो, अ, फर्स्ट क्या है, transfer of income without transfer of assets, है ना। एक चीज़ समझिएगा, ये clubbing of Income की जितनी भी सिचुएशन है वो जनरली सेक्शन 60 से लेकर 65 तक में कवर कर दी गई हैं, 60 से लेकर 65 तक के अंदर, राइट। अब वहाँ पे अलग-अलग सिचुएशन दी गई कि अगर ऐसा कोई काम किया गया तो उस केस में हम ये दूसरे की इनकम नहीं मानेंगे, एसएससी की इनकम मानेंगे। तो पहला सिचुएशन क्या है, transfer of income without transfer of assets. Assets नहीं किसी को ट्रांसफर करी गई, लेकिन हाँ उस एसेट्स से होने वाले इनकम को ट्रांसफर कर दिया गया, तो इनकम तो अब दूसरे की हो गई, लेकिन इनकम टैक्स अथॉरिटी ऐसे सिचुएशन में क्या करेगी, दूसरे की इनकम को आपकी इनकम बना देगी और आपसे टैक्स ले लेगी। तो एक तो सिचुएशन ये हो गई जिसको सेक्शन 60 में डील किया गया। दूसरा है रिवोकेबल और cancelable transfer of assets. Assets तो ट्रांसफर, यहाँ पहले वाले में क्या गया, एसेट ट्रांसफर नहीं करी जा रही थी, सिर्फ इनकम ट्रांसफर करी जा रही थी। सेकेंड वाले में एसेट्स ट्रांसफर की जा रही हैं, लेकिन किस, किस बेसिस पे कि जब चाहे इस ट्रांसफर को हम कैंसिल कर सकते हैं, रिवोकेबल है cancellation, cancelable transfer of assets. और ये किसको, इसके सेक्शन में डील किया गया, सेक्शन 61 में। नेक्स्ट क्या है, सैलरी पेड टू स्पाउस। अब यहाँ सैलरी का मतलब कोई भी रेमुनरेशन, फीस, कमीशन, कुछ भी किसको दिया जा रहा है, स्पाउस को दिया जा रहा है। अब यहाँ स्पाउस का मतलब क्या होता है, मतलब इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से स्पाउस का मतलब होता है हस्बैंड और वाइफ। अगर एसएससी जिसकी इनकम आप कैलकुलेट कर रहे हैं, अगर वो हस्बैंड है तो स्पाउस का मतलब हो गया उसकी वाइफ, और अगर वो वाइफ है तो स्पाउस का मतलब हो गया उसका हस्बैंड, ठीक है। तो अगर वाइफ का इनकम कैलकुलेट की जा रही है और हस्बैंड को कोई सैलरी दी जा रही है, कुछ किया जा रहा है, कोई रेमुनरेशन दिया जा रहा है, तो उसको ऐड किया जाएगा। इसी तरह हस्बैंड का है तो वाइफ की इनकम को ऐड कर दिया जाएगा, वाइफ को मिलने वाले रेमुनरेशन को ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन कब ऐड किया जाएगा उसके लिए कंडीशन दी गई है सेक्शन 64 में। हमेशा नहीं, कुछ कंडीशंस हैं जब इसको ऐड किया जाएगा, तो सेक्शन 64 उसमें डील किया गया। इसी के अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट प्रोविज़न को डील किया गया, जहां बोला गया income from assets transfer to spouse. अगर यहाँ पे रेमुनरेशन नहीं, एसेट्स ही अगर ट्रांसफ़र कर दी गई स्पाउस को और उससे कोई इनकम हो रही है, तब वो डील किया गया सेक्शन 64 सब सेक्शन 1 क्लॉज 4 में, राइट। नेक्स्ट है हमारा क्या, income from assets transfer to son's wife. तो अगर जैसे जो सन है, हस्बैंड या वाइफ जो भी हैं, उनका जो बेबी है, सन है, उसकी वाइफ को, है ना, जिसे कहते हैं डॉटर इन लॉ, तो डॉटर इन लॉ को अगर कोई एसेट्स ट्रांसफ़र कर दी गई है तो उस केस में भी हम उसको क्लब कर देंगे, राइट। कब कैसे करेंगे वो भी सिचुएशन है जिसको आगे डील किया गया है, और वो कहाँ पे बताया गया, सेक्शन 64 सबसेक्शन 1 के क्लॉज 6 में बताया गया, राइट। नेक्स्ट है income of a minor child. अगर माइनर चाइल्ड की कोई इनकम हो रही है तो उसको भी हम क्लब कर देंगे, और ये कहाँ पे डील किया गया, सेक्शन 64 सबसेक्शन 1 ए में। सो नेक्स्ट है income of a minor child. तो माइनर चाइल्ड की इनकम को भी क्लब कर दिया जाता है उनके पेरेंट्स की इनकम में, लेकिन कब किया जाएगा वो भी सिचुएशंस वहाँ पे डील की गई है, और कब नहीं किया जाएगा वो भी बताया गया। तो ये तो बात हो गई clubbing of Income की। अब इन्हीं इन्हीं सिचुएशंस को हम थोड़ा डिटेल देख लेते हैं, राइट। ये वो सिचुएशन है जिस सिचुएशन में दूसरे की इनकम को, ये पर्टिकुलर अगर ऐसा कुछ होता है तो दूसरे की इनकम को एसएससी की इनकम में ऐड कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा, राइट। और एक लास्ट हमारा रिकवरी ऑफ टैक्स बचता है, that is section 65। Basically ये लाइबिलिटी है कि जिसका ट्रांसफ़र किया जा रहा है उनकी क्या लाइबिलिटी होती है वो भी हम देख लेंगे। तो अब हम बात करते हैं फर्स्ट की, जैसे transfer of income without transfer of assets. तो अगर कोई एसेट्स है उसको ट्रांसफ़र किया गया, एसेट्स को ट्रांसफ़र नहीं किया गया, उस एसेट्स से होने वाली सिर्फ इनकम को किसी और को ट्रांसफ़र कर दिया गया, तो ऐसे सिचुएशन में इनकम टैक्स अथॉरिटी क्या कहती है, वो जो ट्रांसफ़र की गई इनकम है ना वो दूसरे पर्सन की नहीं हुई, वो इनकम एसएससी की ही मानी गई, जिसने ट्रांसफ़र किया है उसी की मानी जाएगी और उसकी टोटल इनकम में ऐड कर दी जाएगी। इसका मतलब उसी को टैक्स देना पड़ेगा। तो ये सेक्शन कब हिट करेगा? पहली बात, जो टैक्स पेयर है ना उसकी अपनी एसेट्स होनी चाहिए, मतलब जो एसएससी है जिसकी, जिसकी इनकम में आप ऐड करने वाले हैं वो टैक्स पेयर उसको हम कह रहे हैं यहाँ पे, तो टैक्स पेयर की अपनी एसेट्स होनी चाहिए, है ना। फिर उस एसेट से जो भी इनकम हो रही है वो किसी और पर्सन को ट्रांसफ़र कर दी गई है, ही और शी जो भी है उसको वो इनकम ट्रांसफ़र कर दी गई, उस एसेट से जितनी भी इनकम अर्न होती है उसको ट्रांसफ़र कर दी गई किसी दूसरे पर्सन को। तो ऐसे सिचुएशन में इनकम सिर्फ ट्रांसफ़र की गई होगी, ओनरशिप जो एसेट्स की है ना वो टैक्स पेयर के साथ ही है, मतलब एसेट्स मेरा ही रहेगा, सिर्फ इस एसेट से जो इनकम आ रही है वो इनकम हम आपको ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में वो आपकी इनकम नहीं कहलाएगी, वो इनकम किसकी कहलाएगी, मेरी इनकम कहलाएगी, और मेरी टोटल इनकम में उसे ऐड कर दिया जाएगा। तो such income is club in the income of transferor, क्योंकि मैं ओनर थी, मैं टैक्स पेयर थी, मैंने ट्रांसफ़र किया था इनकम को और एसेट्स को ट्रांसफ़र नहीं किया, ओनरशिप मेरे पास ही है कि मेरी एसेट्स है। तो जब एसेट्स मेरी है तो इससे होने वाली इनकम भी तो मेरी हुई, फिर इनकम मैंने कैसे ट्रांसफ़र कर दी? तो अगर मैंने टैक्स से बचने के लिए इनकम को ट्रांसफ़र किया भी है तो वो इनकम उनकी नहीं होगी, वो मेरी ही कहलाएगी, ट्रांसफ़र की ही कहलाएगी। तो इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मिस्टर अजय हैं जिनके पास एक बैंक में एफडी पड़ा हुआ है, ठीक है, हैवी अमाउंट का एफडी है वो, और उस एफडी से जो इंटरेस्ट अर्न होती है किसको, मिस्टर अजय को, वो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की होती है।
इन्होंने क्या किया, इस वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की जो इंटरेस्ट है इसको किसको ट्रांसफ़र कर दिया, मिस्टर बोमन को। मतलब एफडी तो इन्हीं की है, लेकिन इस एफडी से होने वाली इनकम दैट इज़ इंटरेस्ट, इस इंटरेस्ट को उन्होंने किसको दे दिया, मिस्टर बोमन को दे दिया। तो अब ऑब्वियस सी बात है मिस्टर बोमन की इनकम हो गई, वो एक लाख साठ हज़ार किसको मिल गया, बोमन को मिल गया, तो उनकी इनकम हो गई। लेकिन ऐसी सिचुएशन में ये ध्यान देना पड़ेगा कि क्या एफडी भी दे दी गई है बोमन को? नहीं, एफडी बोमन को नहीं दी गई, सिर्फ और सिर्फ क्या दिया गया, इनकम दी गई, इंटरेस्ट दिया गया। एफडी अभी भी किसके पास है, ओनरशिप किसकी है, वो अजय की ही है। मतलब एफडी किसके नाम से है, अजय के नाम से ही है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या हो जाएगा, जो भी इंटरेस्ट का अमाउंट था one lakh sixty, one lakh sixty thousand, वो किसकी इनकम हो जाएगी, अजय की इनकम हो जाएगी, बोमन की इनकम नहीं होगी, राइट। तो इसी तरह से ये पहला प्रोविज़न आपका हिट होता है कि अगर दूसरे की एसेट्स आपकी है और इनकम आप किसी और को दे रहे हैं तो वो इनकम दूसरे की नहीं होगी, वो आपकी इनकम कहलाएगी। क्लियर है। अब नेक्स्ट प्रोविज़न देखेंगे कब हम फिर से क्लब कर देंगे, revocable cancellable transfer of assets. Again ये सेक्शन कब हिट होगा कि जब टैक्स पेयर की अपनी एसेट्स थी, टैक्स पेयर ने क्या किया, अपनी एसेट्स की ओनरशिप ट्रांसफर कर दी। वहाँ ओनरशिप ट्रांसफर नहीं करते, इनकम कर रहा था, यहाँ ओनरशिप भी किसी को दूसरे को दे दी है, पूरा का पूरा एसेट्स ही ट्रांसफर कर दिया। लेकिन किस बेसिस पे कंडीशन क्या लगाई गई कि ये जो हम आपको ट्रांसफ़र कर रहे हैं एसेट्स ना, हम जब मन करेगा वापस ले लेंगे। तो ऐसा कोई ट्रांसफ़र होता है क्या कि मतलब मैंने आपको अपने, मान लीजिए कोई कार है या कोई लैंड है, कोई प्रॉपर्टी है, मैंने आपको ट्रांसफ़र करी और इस कंडीशन पे कि आज आपको ट्रांसफ़र कर रहे हैं, कल जब भी मैंने, जब भी हमें लगेगा हम इसको कैंसिल करके अपना वापस ले लेंगे। तो ये तो रियल ट्रांसफ़र नहीं हुआ ना। तो अब हम ट्रांसफ़र क्यों कर रहे थे हम, क्योंकि हम बचना चाहते हैं किससे, टैक्स से। तो ऐसे सिचुएशन में क्या कहा गया कि वो आपकी ही इनकम बनेगी, ना कि जिसको ट्रांसफ़र किया गया उसकी। एग्जाम्पल के लिए मिस्टर संजय ने क्या किया, अपनी जो लैंड है वो मिस्टर योगेश को ट्रांसफ़र कर दी, और जब ट्रांसफ़र कर रहे तो एक एग्रीमेंट किया, उस एग्रीमेंट में ये बात कही गई कि किसी भी टाइम मिस्टर संजय जब चाहें, मतलब एनी टाइम, वो क्या करते हैं, उस एसेट्स को टेक बैक कर सकते हैं, मतलब उस एसेट्स को वापस ले सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में उस पर्टिकुलर एसेट से जो कुछ भी इनकम होगी वो मिस्टर संजय की होगी, ना कि मिस्टर योगेश की होगी। अब जैसे पहला प्रोविज़न था तो लोगों ने दिमाग लगाया कि अच्छा अगर एसेट्स की ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं करेंगे और सिर्फ इनकम भी दे देंगे तो ऐसे सिचुएशन में वो इनकम तो मेरे, मेरे ही हैंड में ऐड कर दी जाएगी। तो नहीं नहीं, एक काम करो पूरा एसेट्स ही ट्रांसफ़र कर दो, तब तो मेरे हैंड में ऐड नहीं की जाएगी ना। लेकिन ये कर दो कि कहीं ट्रांसफ़र करते वक्त कहीं ना कहीं एग्रीमेंट में एक क्लॉज लिख देना कि हम जब चाहें इस एसेट्स को वापस ले सकते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में क्या हो गया, एसेट्स भी ट्रांसफ़र हो गई, इनकम भी ट्रांसफ़र हो गई और हमारा टैक्स कम आएगा। तो ऐसे सिचुएशन में इनकम टैक्स अथॉरिटी ने क्या कहा, नहीं अगर आपने ट्रांसफ़र इस कंडीशन पे किया कि आप जब चाहे उसको वापस कर लेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में उस ट्रांसफ़र किए गए एसेट से ओनरशिप भी ट्रांसफ़र हो चुकी है, पर फिर भी उस एसेट से होने वाली इनकम हम उस पर्सन की नहीं मानेंगे बल्कि ट्रांसफ़र की मानेंगे, जिसने ट्रांसफ़र किया उसकी मानेंगे। क्लियर है।
थर्ड क्या है, सैलरी पेड टू स्पाउस। अब यहाँ सैलरी पेड टू स्पाउस का क्या मतलब हो गया कि कोई भी स्पाउस को कोई भी इनकम हो रही हो, अब ये बाय वे ऑफ सैलरी हो सकता है, कमीशन हो सकता है, फीस हो सकता है, या any other form of remuneration हो सकता है। मतलब किसी भी फॉर्म ऑफ रेमुनरेशन में आ, क्या हो रही है, स्पाउस को इनकम हो रही है, राइट। और ये इनकम जहाँ से हो रही है ना, उस जगह पे उस इंडिविजुअल का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट होना चाहिए, राइट। अब इस चीज़ को थोड़ा सा डिटेल समझते हैं। देखिए, टैक्स पेयर एक इंडिविजुअल पर्सन होना चाहिए, तभी तो उसका स्पाउस होगा, हस्बैंड या वाइफ होगी, है ना। और ही और she has substantial interest in any organisation. जिस ऑर्गेनाइजेशन से उनको रेमुनरेशन रिसीव हो रहा है, मतलब इनकम रिसीव हो रही है, वो चाहे बाय वे ऑफ सैलरी हो या कमीशन है, फीस है, किसी भी फॉर्म में हो रही है, उसमें उनका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट। अब सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब क्या हो गया कि उस ऑर्गेनाइजेशन के शेयर्स, है ना, जिस ऑर्गेनाइजेशन से इनकम दी जा रही है उस ऑर्गेनाइजेशन के shares, more than shares twenty percent, more than twenty percent shares उस पर्सन के हों, या हम क्या voting right more than twenty percent की होनी चाहिए, या फिर हम कह सकते हैं कि प्रॉफिट में उनका मोर देन ट्वेंटी परसेंट का हिस्सेदारी, मतलब एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट की हिस्सेदारी हो। ऐसे सिचुएशन में हम कहते हैं कि हाँ भाई, पर्टिकुलर पर्सन का उस ऑर्गेनाइजेशन में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, कुछ तो हित है, कुछ तो फ़ायदा है, क्योंकि उनमें उनके पैसे लगे पड़े हैं। इस तरह से समझते हैं इसको। तो अगर इस तरह की किसी ऑर्गेनाइजेशन से जिसमें आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, मैं टैक्स पेयर हूँ, मेरा इस ऑर्गेनाइज किसी ऑर्गेनाइजेशन में मेरा सब्सटेंशियल इंटरेस्ट था, अब उस ऑर्गेनाइजेशन से मेरे स्पाउस को अगर कोई रेमुनरेशन दी जा रही होगी ना, तो वो रेमुनरेशन स्पाउस की नहीं हुई, वो मेरी हुई। क्लियर है? तो ये चीज़ यहाँ पे कहने की कोशिश की गई है। तो स्पाउस is, और एक चीज़ और, ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं कि सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, ये भी ध्यान देना पड़ेगा कि स्पाउस को जो भी रेमुनरेशन दी जा रही है, जो भी इनकम हो रही है उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से जिसमें आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, वो किसी टेक्निकल या प्रोफेशनल नॉलेज की वजह से नहीं हो रही है। मतलब वाकई में आपका स्पाउस कोई टेक्निकल नॉलेज या कोई प्रोफेशनल स्किल या कुछ उनके पास एक्सपीरियंस है जिसकी वजह से उनको रेमुनरेशन दिया जा रहा है, तब तो वो उनकी इनकम कहलाएगी। पर अगर ऐसा कुछ उनके पास नहीं है, कोई स्किल नहीं है, कोई नॉलेज नहीं है, कोई टेक्निकल या प्रोफेशनल नॉलेज नहीं थी, कोई स्किल एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं था, फिर भी उनको रेमुनरेशन दिया जा रहा है इस ऑर्गेनाइजेशन से जिसमें आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट था, तो ऐसा सिचुएशन में उसको आपकी इनकम में ऐड कर दिया जाएगा। क्लियर है? एक एग्जाम्पल समझते हैं। मिस्टर आलोक, आलोक है, उनकी A B A B limited एक कंपनी है, मतलब वही ऑर्गेनाइजेशन, जिस ऑर्गेनाइजेशन में मिस्टर आलोक की जो होल्डिंग थी वो थर्टी परसेंट ऑफ शेयर्स की थी, मतलब ए बी लिमिटेड के तीस परसेंट से ज़्यादा के शेयर्स के हम कहते हैं तीस परसेंट शेयर किसके थे, मिस्टर आलोक के थे। अगर एक लाख शेयर थे तो एक लाख में से तीस हज़ार के शेयर मिस्टर आलोक के पास थे। इसका मतलब मिस्टर आलोक अगर टैक्स पेयर हुए, जिनके बारे में हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो इनका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है ऑर्गेनाइजेशन में, येस है, ए बी लिमिटेड में है। अब आगे बात करते हैं, Mrs Roli his wife, spouse हो गई, is working as a H R manager in A B limited. अब ए बी लिमिटेड जिस कंपनी में उनके तीस हज़ार शेयर्स थे, उस कंपनी में रोली क्या है, as an H R manager वहाँ पे वर्क कर रही हैं, और उसकी वजह से उनको पर मंथ पचास हज़ार की सैलरी आती है।
अब अगर मिस्टर रो, मिस रो, मिसेज रोली जो हैं वो कैसी होती, वो प्रोफेशनल होती, एचआर के लिए प्रोफेशनली हायर्ड होती, मतलब कि हाँ उनके पास वो टेक्निकल नॉलेज होती, उसकी क्वालिफिकेशन होती, उसकी डिग्रियाँ होती, तो ऐसे सिचुएशन में अगर उनको पचास हज़ार की सैलरी ए भी देता तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, वो उनकी इनकम होती। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या होगा कि वो क्वालिफाइड नहीं थी उस पोस्ट के लिए, उनके पास एचआर की कोई डिग्री नहीं थी, ना ही कोई उनके पास एक्सपीरियंस था। उसके बाद उसके बाद भी उनको एचआर की पोस्ट पर दे के उनको वो सैलरी दी जा रही है। तो ऐसे सिचुएशन में मिस्टर रोली को मिलने वाली, मिसेस रोली को मिलने वाली सारी की सारी सैलरी किसकी बन जाएगी, मिस्टर आलोक की बन जाएगी, टैक्स पेयर की बन जाएगी। Is it clear? तो ये सिर्फ सैलरी की बात नहीं, कोई भी कमीशन दिया जाता हो, कुछ कुछ और दिया जा रहा होता, कोई भी रेमुनरेशन अगर इस कंडीशन पे होता कि सब्सटैंशियल इंटरेस्ट होता उस ऑर्गेनाइजेशन से जिस ऑर्गेनाइजेशन से इनकम मिल रही है स्पाउस को, और दूसरा वो जो इनकम दी जा रही हो वो किसी भी टेक्निकल या प्रोफेशनल स्किल या नॉलेज या एक्सपीरियंस की वजह से ना दी जा रही हो, अगर ऐसी कोई सिचुएशन है तो उस पर्टिकुलर स्पाउस की होने वाली इनकम टैक्स पेयर की इनकम बन जाएगी। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है income from assets transfer to spouse. अब यहाँ पे पर्टिकुलरली किसी ऑर्गेनाइजेशन से इनकम नहीं हो रही है स्पाउस को, बल्कि स्पाउस को कोई एसेट्स ट्रांसफ़र की दी कर, कर दी गई है और उससे इनकम हो रही है, राइट। जैसे होता है ना कि लोग अपने हस्बैंड के नाम पे, अपनी वाइफ के नाम पे अपनी प्रॉपर्टी कर देते हैं, और उस प्रॉपर्टी से कोई इनकम जनरेट होती है तो अब उनकी इनकम हुई। इस तरह से इनकम अगर अकेले मेरे नाम पे रहती वो तो मेरा टैक्स ज़्यादा आता। सपोज करिए अगर मैं अपनी बात करती हूँ तो मान लीजिए कि अगर वो प्रॉपर्टी मेरे नाम पर रहती है और उससे इनकम हो रही है तो मेरा टैक्स कैलकुलेशन बढ़ जाता, मेरी इनकम बढ़ती, उससे मेरा हम दूसरे टैक्स स्लैब में आ सकते थे और मेरे मेरे से ज़्यादा टैक्स लग सकता था। पर अगर वही इनकम को हम बाइफरकेट कर दें, अपने स्पाउस के नाम पे उस इनकम को ट्रांसफ़र कर दें, तो स्पाउस की अलग इनकम कैलकुलेट होगी, मेरी अलग इनकम कैलकुलेट होगी, तो हो सकता है मैं भी एग्जाम्प्ट हो जाऊँ टैक्स से, वो भी एग्जाम्प्ट हो जाए टैक्स से। या फिर मुझे मैं ऐसे टैक्स स्लैब में आऊँ जहाँ मुझे कम इंटरेस्ट देना पड़े और वहाँ पे वो भी कम स्लैब में आ जाए जिसमें उनको भी कम टैक्स देना पड़े। तो कहीं ना कहीं एसेट्स को ट्रांसफ़र करके उससे होने वाली इनकम को ट्रांसफ़र करके हम अपने टैक्स को रिड्यूस कर रहे हैं, जो टैक्स की लाइबिलिटी थी उसको कम करते। तो ऐसे सिचुएशन में अगर ऐसा कुछ भी हो रहा है तो भी उसको क्लब कर दिया जाएगा टैक्स पेयर के हाथ में। कैसे? पहले तो इस सेक्शन कब एप्लीकेबल होगा, टैक्स पेयर एक इंडिविजुअल होगा तभी तो स्पाउस होगा, ये बात हमें नॉर्मल से समझ में आ रही है। दूसरी चीज़, जो टैक्स पेयर है ना उसकी अपनी एसेट्स होनी चाहिए, जो वो स्पाउस को ट्रांसफ़र करने वाला है उसकी उस खुद की एसेट्स होनी चाहिए, राइट। तीसरी बात क्या है, वो एसेट्स जो है वो ट्रांसफ़र की गई है किसको, स्पाउस को ट्रांसफ़र की, मेरी एसेट्स थी जिसको स्पाउस को ट्रांसफ़र करी गई है, ठीक है। इसके अलावा क्या है, जो एसेट्स ट्रांसफ़र करी गई ना वो कंसिडरेशन के साथ की गई, जिसे कहते हैं कंसिडरेशन का होना ज़रूरी है, इन रिटर्न कुछ मिलना चाहिए, तो कंसिडरेशन है, लेकिन कंसिडरेशन का अमाउंट क्या है, बहुत कम है। मतलब जैसे सपोज करिए कि एक बहुत बड़ी मशीनरी थी, एक मेरा एसेट्स था बिजनेस में, अब उस मशीनरी को मैंने आ, क्या किया, अपने स्पाउस को अपने स्पाउस को ट्रांसफ़र कर दिया।
या मैं एक ऐसे कहूँ कि कोई पर्टिकुलर बिल्डिंग थी, उस बिल्डिंग को मैंने अपने स्पाउस को ट्रांसफ़र कर दिया, राइट। अब बिल्डिंग को मैंने स्पाउस को ट्रांसफ़र कर दिया, उस बिल्डिंग को रेंट पे उठाया गया था, बहुत सारी इनकम उससे होती थी। अब उस बिल्डिंग को मैंने जैसे अपने स्पाउस को ट्रांसफ़र कर दिया तो उससे होने वाली इनकम किसकी बन गई, अब स्पाउस की बन गई। लेकिन अब यहाँ पे इनकम टैक्स अथॉरिटी क्या क्या चेक करेगी, पहली चीज़ तो कि मैंने जो ये अपनी बिल्डिंग, अ, स्पाउस को ट्रांसफ़र की वो मेरे नाम पे थी, हाँ थी, मतलब मेरी ओनरशिप में थी, मेरी थी। उसके बाद क्या मैंने वाकई में ट्रांसफ़र करी है स्पाउस को, क्या उस ट्रांसफ़र एग्रीमेंट में, उस प्रॉपर्टी की डीलिंग में उनका नाम है कि उनको ट्रांसफ़र कर दी गई है, हाँ भाई है, उनको ट्रांसफ़र कर दी गई। दो कंडीशन क्लियर हो गई। तीसरी कंडीशन, क्या जो ट्रांसफ़र हुआ है वो एडिक्वेट प्राइस पे हुआ है कि नहीं। अब एडिक्वेट का मतलब मार्केट वैल्यू चल, चल रही है, मान लीजिए वो चल रही थी पाँच करोड़ की, तो जो एसेट्स ये जो बिल्डिंग मैंने ट्रांसफ़र करी है वो पाँच करोड़ है या उससे थोड़ा बहुत कम हो, लेकिन मैंने इनको वो बिल्डिंग सिर्फ एक करोड़ में ट्रांसफ़र कर दी, या मैं कहूँ सिर्फ तीस लाख में ट्रांसफ़र कर दी, तो मार्केट वैल्यू से बहुत लोअर अमाउंट पे मैंने क्या कर दिया, इस बिल्डिंग को ट्रांसफ़र कर दिया। इससे साफ समझ में आ रहा है कि सिर्फ हमने क्या किया है, मैनिपुलेशन किया है अकाउंट्स के में, कि मतलब कोई रियल ट्रांसफ़र नहीं है। अगर वाकई में ट्रांसफ़र होता है तो प्रॉपर एडिक्वेट कंसिडरेशन का होना मैंडेटरी था। तो यहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू से लोअर प्राइस पे अगर आप एसेट्स को ट्रांसफ़र कर रहे हैं अपने स्पाउस को, तब जाके उस होने वाले इनकम को आपकी ही इनकम ट्रीट किया जाएगा, राइट। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात क्या है, एक एक्सेप्शन है। अगर ये ट्रांसफ़र इसलिए हुआ क्योंकि कोई डिवोर्स एग्रीमेंट था, मतलब डिवोर्स की वजह से ये ट्रांसफ़र किया गया है, कोई बिल्डिंग या कोई एसेट्स या कोई घर, कोई लैंड ट्रांसफ़र करी जा रही होगी, तो ऐसे सिचुएशन में उसको ट्रांसफ़र मान लिया जाएगा, भले वो lower than the market value क्यों ना हो, है ना। मतलब उसकी जो प्राइस है वो lower than the fair market price हो, स्टिल उसको हम क्या ट्रीट कर लेंगे कि भाई वो पर्टिकुलर पर्सन को एग्रीमेंट ऐसा ट्रांसफ़र हो चुका है, स्पाउस को ट्रांसफ़र हो गया, अब वो स्पाउस की हो गई, उसको फिर हम इस कैटेगरी में नहीं लाएंगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल समझते हैं, मतलब पूनम ने क्या किया, मिसेस पूनम ने अपनी एक लैंड थी पचास लाख की, उसको, अ, अपने हस्बैंड को ट्रांसफ़र कर दिया सिर्फ दस लाख रुपए में, तो मार्केट वैल्यू से कम में ट्रांसफ़र कर दिया। अब उस लैंड से जो भी इनकम हो रही थी वो इनकम किसकी होगी, वो उनके हस्बैंड की नहीं होगी, बल्कि किसकी हो जाएगी, पूनम की ही होगी। अब लैंड से कैसे इनकम, लैंड से बहुत सारी इनकम होती है, लाइक लैंड पे वो आपका पार्किंग लॉट, पार्किंग पे, पार्किंग के लिए बहुत ज़्यादा उसके, उसके टेंडर पड़ते हैं, उससे बहुत अच्छी इनकम होती है। तो इस तरह से किसी लैंड से इनकम हो रही थी, उससे होने वाली इनकम अब मेरी नहीं होती, तो पूनम, मान लीजिए मिसेस पूनम है, उनकी नहीं होती, अब वो किसकी होती है, हस्बैंड की होती, क्योंकि उन्होंने ट्रांसफ़र कर दिया। पर ऐसे सिचुएशन में उस इनकम को किसकी, हस्बैंड की इनकम नहीं मानी जाएगी, मिसेस पूनम की इनकम मानी जाएगी, उसमें क्लब कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं income from assets transfer to son's wife. अगर कोई ऐसा एसेट्स है, उस एसेट्स को किसको ट्रांसफर किया, डॉटर इन लॉ को ट्रांसफर कर दिया गया, बेटी की वाइफ को ट्रांसफ़र किया गया, बहू को ट्रांसफ़र कर दिया गया।
अब उस उस एसेट से चूंकि एसेट ट्रांसफर कर देगी बहू को, तो एसेट्स भी बहू की, उससे होने वाली इनकम भी बहू की, है ना, उनकी सन्स वाइफ की हो गई, डॉटर इन लॉ की हो गई। लेकिन ऐसे सिचुएशन में इनकम टैक्स अथॉरिटी कहती है कि नहीं, वो इनकम जो है डॉटर इन लॉ की इनकम नहीं होगी, वो इनकम किसकी होगी, टैक्स पेयर की इनकम होगी, राइट। ये सेक्शन कब एप्लीकेबल होगा, वो टैक्स पेयर इंडिविजुअल हो, उसकी अपनी एसेट्स थी, उस एसेट्स को उन्होंने सन्स की वाइफ को वाकई में ट्रांसफ़र किया हो, राइट। और यहाँ पे दूसरी चीज़ क्या है, जो अमाउंट जो एसेट्स ट्रांसफ़र करी गई होगी ना, वो फेयर मार्केट वैल्यू से लोअर प्राइस पे होगी, तभी जाके ये सेक्शन हिट होगा। तो Mister Ganesh transfer his shares of rupees fifty thousand to his son's wife only for rupees ten thousand. तो पचास हज़ार के शेयर्स को दस हज़ार रुपये में ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब उस शेयर से डिविडेंड जो मिलता था, जो इनकम होती थी, या बाकी कुछ और प्रॉफिट्स में आपको कुछ इनकम मिलने वाली थी, वो सारी इनकम अब किसकी होती, सन्स वाइफ की होती है। लेकिन ऐसे सिनेरियो में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कहती कि नहीं, वो उनकी नहीं होगी, मिस्टर गणेश की ही इनकम होगी, उन्हीं के हैंड पर क्लब कर दी जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं income from a minor child. तो अगर कोई माइनर चाइल्ड है, बिलो एटीन एज का चाइल्ड है और उसको कोई इनकम हो रही है, तो वो इनकम भी पेरेंट्स के हैंड पे क्लब कर दी जाती है, राइट। तो all the income of a minor are clubbed in the income of his और हर पेरेंट्स। अब पेरेंट्स में भी दो होते हैं ना, मदर एंड फादर, तो किसके हैंड में क्लब की जाएगी उसके लिए भी रूल्स हैं, और उसके रूल्स मैं अभी आपको क्लियर कर देती हूँ, लेकिन पहले इस बात को समझते हैं। लेकिन इस इसमें एक चीज़ और जानने वाली कि अगर फिजिकली और मेंटली हैंडीकैप्ड माइनर चाइल्ड है तो उसकी इनकम इसकी इनकम को किसी में भी क्लब नहीं की जाती, मतलब ना तो उसके फादर की इनकम है ना तो उसके मदर की इनकम है, किसी में भी क्लब नहीं की जाएगी। क्यों? क्योंकि वो फिजिकली मेंटली हैंडीकैप्ड चाइल्ड से होने वाली इनकम है, राइट। अब in such cases the total income of such minor child shall be shall be computed separately. तो uh, क्या करते हैं कि जो माइनर चाइल्ड है ना उसकी इनकम को अलग से कैलकुलेट किया जाता है और जो उनके पेरेंट्स की इनकम है उनको भी कैलकुलेट किया जाता है। तो फादर की इनकम और मदर की इनकम को कैलकुलेट किया जाएगा। अब दोनों की इनकम में जिसकी भी टोटल इनकम, मतलब जिसकी भी जीटीआई ज़्यादा आती होगी उसी की इनकम में, जिसकी भी इनकम ज़्यादा होगी, हस्बैंड मतलब फादर या मदर में जिसकी इनकम ज़्यादा होगी उसी की इनकम में उस माइनर चाइल्ड की इनकम को क्लब कर दिया जाता है फर्स्ट टाइम। और एक बार जिसके में क्लब किया जाता है वही वो कंटिन्यू क्लब होता रहता है। तो इसमें एक चीज़ और है, एग्जेम्पशन अलाउड होता है जो कि एग्जाम्स में कई बार पूछा जाता है। तो अगर माइनर चाइल्ड को जो इनकम मिल रही है और उसको जब पेरेंट्स की इनकम में क्लब करते हैं तो क्या पेरेंट्स कोई रिलैक्सेशन मांग सकते हैं कि मान लीजिए फादर मदर थे, फादर मदर की इनकम कैलकुलेट की गई और चाइल्ड की इनकम कैलकुलेट की गई, माइनर चाइल्ड की इनकम कैलकुलेट की गई, और उस इनकम को उठा के फादर या मदर में से मान लेते कि मदर की या फादर में फादर की इनकम टोटल इनकम ज़्यादा आई थी, फादर की इनकम ज़्यादा थी, तो उस माइनर चाइल्ड की इनकम को फादर की इनकम में क्लब कर दिया गया, राइट। अब ऐसे सिचुएशन में क्या फादर को एग्जेम्पशन ले सकते हैं? तो येस, एग्जेम्पशन क्या है कि या तो जो उनको इनकम मिली हो वो, या रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ रुपये पर चाइल्ड, मतलब जितने भी माइनर चाइल्ड की इनकम हो रही होगी सबको अगर देखा जाए तो पंद्रह सौ रुपये पर चाइल्ड तक आपको मिलता है माइनर चाइल्ड का, तो उसको उतना रुपया एग्जेम्प्ट हो जाएगा। दोनों में जो भी लोअर अमाउंट होगा उतना एग्जेम्प्ट हो जाता है आपका। तो वो और ये एग्जाम्पशन किस सेक्शन के अंदर मिलता है? सेक्शन टेन सब सेक्शन थर्टी टू के अंदर एग्जाम्पशन ऑफ टैक्स में ये सेक्शन डील करते हैं, राइट। वहाँ पे ये चीज़ आपको मिल जाती है, पंद्रह सौ रुपये की छूट मिलती है आपको, माइनर चाइल्ड की इनकम उतनी डिडक्ट हो जाती है। ये आपका मैक्सिमम अमाउंट है, ठीक है। दोनों में से जो इनकम अर्न की, मान लीजिए कि माइनर चाइल्ड की टोटल इनकम कैलकुलेट की गई वो हज़ार ही रुपये की इनकम थी, तो ऐसे सिचुएशन में कोई भी इनकम क्लब नहीं होगी क्योंकि एग्जाम्पशन मिल जाएगा। पंद्रह सौ तक का एग्जाम्पशन मिलना था ना, तो अब हज़ार और पंद्रह सौ में लोअर क्या है, हज़ार है, तो हज़ार तक का एग्जाम्प्ट हो गया, मतलब जीरो इनकम हुई, कोई कोई टैक्स इनकम क्लब नहीं हुई, जीरो हुई क्लब। लेकिन अगर मान लीजिए कि दो हज़ार की इनकम हो रही थी, माइनर चाइल्ड की इनकम को सेपरेटली कैलकुलेट किया गया, कितनी इनकम बन के आई, दो हज़ार की इनकम बन के आई, तो आपको कितना एग्जाम्पशन मिला हुआ था, फिफ्टीन हंड्रेड का एग्जाम्पशन मिला था, तो आपको टैक्सेबिलिटी कितने की पड़ेगी, सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ की इनकम आपके हैंड में क्लब की जाएगी। यहाँ पे ये सेंस होता है। अब माइनर चाइल्ड का मतलब क्या होता है, स्टेप चाइल्ड या एडॉप्टेड चाइल्ड, सबको माइनर चाइल्ड की कैटेगरी में रखा जाएगा। इवन दो अगर कोई माइ माइनर मैरिड डॉटर है ना, तो उस केस में भी उसकी इनकम पेरेंट्स के हैंड में ही क्लब की जाएगी। क्लियर है। लेकिन यहाँ इसके लिए पहले एक एग्जांपल देख लेते हैं। सपोज करिए दानिश है, एक माइनर है, और वो क्या करते हैं, उनकी जो टैक्सेबल इनकम है वो फिफ्टी थाउजेंड की है। अब ये टैक्सेबल इनकम किससे हो रही है, उनको इंटरेस्ट से हो रही है, मतलब कहीं ना कहीं कोई इन्वेस्टमेंट थी दानिश के नाम की और उससे इंटरेस्ट आ रहा है, और वो इंटरेस्ट कितने का आ रहा है, फिफ्टी थाउजेंड का आ रहा है, दानिश को इनकम हो रही है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की। अब उनका क्या हुआ, मान लीजिए उनके जो फादर थे उनका अपना दो अलग अलग बिजनेस चल रहा था, एक क्लॉथ का बिजनेस था, एक आयरन का बिजनेस था, और दोनों की जब टैक्सेबल इनकम कैलकुलेट की गई तो एक की साठ हज़ार आ रही थी एक बिजनेस की, एक टू लाख फोर्टी थाउजेंड आ रही थी, और मदर की कोई इनकम ही नहीं थी, क्योंकि हमने क्या क्या बात करी कि फादर या मदर दोनों की इनकम कैलकुलेट की जाए, जिसकी इनकम ज़्यादा होती है उसी के हैंड में क्लब कर दिया जाता है। तो या तो मदर की कोई इनकम ही नहीं थी, फादर की इनकम थी, तो किसमें क्लब होगा, फादर की इनकम में पचास हज़ार रुपये क्लब किए जाएंगे, ठीक है। <coughs> अब in this case Danish income of rupees fifty thousand less rupees fifteen hundred, क्योंकि क्या है कि एग्जाम्पशन कितने का मिलता है, फिफ्टीन हंड्रेड तक का एग्जाम्पशन मिल सकता है। अब जो रिसीव हुआ या फिफ्टीन हंड्रेड which is lower, तो पचास हज़ार और पंद्रह सौ में सबसे कम कौन सा है, फिफ्टीन हंड्रेड, मतलब एग्जाम्पशन कहाँ तक मिलेगा, फिफ्टीन हंड्रेड तक मिलेगा। तो फिफ्टी थाउजेंड में से फिफ्टीन हंड्रेड को एग्जाम्प्ट कर दिया गया, जो रिमेनिंग बचा कितना बचा, forty eight thousand five hundred, उतना क्या हो जाएगा, फादर की इनकम में ऐड कर दिया जाएगा। तो फादर की टोटल इनकम कितनी बनती, two lakh forty thousand plus sixty thousand, three lakh की इनकम होती। अब इस थ्री लाख की इनकम में दानिश की इनकम और ऐड कर दी जाएगी। दानिश की कितनी इनकम ऐड की जाएगी, fifty thousand minus fifteen hundred, forty eight thousand five hundred. तो अब फादर की टोटल इनकम कितनी बन गई, three lakh forty eight thousand five hundred. इसको कहते हैं क्लब करना, माइनर की इनकम को क्लब करना। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि कब हम माइनर की इनकम को क्लब नहीं करेंगे, उसे कुछ एक्सेप्शन दिए गए हैं। तो पहली बात कहा गया कि अगर जो इनकम चाइल्ड माइनर चाइल्ड को हुआ है वो उसके मैनुअल वर्क की वजह से, मतलब वो कुछ फिजिकल वर्क करता है, उस वर्क उस वर्क की वजह से उस माइनर चाइल्ड को इनकम हो रही है, तो वो इनकम पेरेंट्स की इनकम में एड ऑन नहीं की जाएगी। दूसरा, अगर माइनर चाइल्ड ने जो इनकम जनरेट करी है, जो इनकम अर्न करी है, वो इनकम अपनी स्किल, अपने टैलेंट या उसके पास कोई स्पेशलाइज नॉलेज थी या कुछ एक्सपीरियंस था, उसकी वजह से उसको इनकम हो रही है ना, तो वो इनकम भी क्लब नहीं होगी, राइट। तो अगर फिजिकल वर्क की वजह से या एक्सपीरियंस, टैलेंट और स्किल की वजह से कोई इनकम हुई है तो उसको हम पेरेंट्स की इनकम में क्लब नहीं करते। अदरवाइज कोई इनकम अगर माइनर चाइल्ड को हो रही है, लोग नहीं अपने छोटे बच्चों के नाम पर प्रॉपर्टीज़ खरीद देते हैं, बिल्डिंग्स खरीद देते हैं, है ना, हैवी इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, तो जो भी इनकम होती है अब बच्चे के नाम से कर दिया है आपने तो कहलाएगा तो एसेट्स उस बच्चे का, होने वाली इनकम तो उस बच्चे की हुई, तो क्या इनकम टैक्स अथॉरिटी उनसे टैक्स लेगी? नहीं, ऐसे सिचुएशन में उस बच्चे की इनकम, होने वाली इनकम का टैक्स भी उसके पेरेंट्स देते हैं, क्लियर, उनकी के हैंड में वो क्लब कर दिया जाता है, वही यहाँ पे बात कही गई है, ठीक है। और लास्ट आता है रिकवरी ऑफ टैक्स। ये सेक्शन 65 में डील किया गया। बेसिकली क्लबिंग की बात जो है 60 से 64 के अंदर ही खत्म कर दी जाती है। तो ये रिकवरी ऑफ टैक्स में कहता है कि liability of a person respect of income included in the income of another person, उस पर्सन की भी लाइबिलिटी होती है जिस पर्सन की इनकम को दूसरे पर्सन की इनकम में क्लब किया जा रहा है, है ना, मतलब टैक्स पेयर की इनकम में क्लब कर दे रही है तो जिसकी इनकम लेके क्लब की जा रही है ना उसकी भी लाइबिलिटी होती है। तो the tax on the income of other person which has been included in the income of assessee can either be recovered from the assessee और फ्रॉम द अदर पर्सन। तो असेसी खुद भी उस पर्सन से रिकवर कर सकता है। तो जितने तक की टैक्स या जितने तक की इनकम मतलब मान लीजिए दूसरे पार्टी की थी और उस पार्टी की इनकम को अब एसएससी की इनकम बना दिया गया है, तो एसएससी उस इनकम को रिकवर कर सकती है। पर लिमिट कितनी है? लिमिट उतनी ही है जितनी तक की एड ऑन की गई होगी, जितना ऐड किया गया उतना तक रिकवरी की जा सकती है। इसमें एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि मान लीजिए बीस इक्कीस में एक माइनर सन था ए, जिसको फिफ्टी थाउजेंड का लॉस हुआ था हाउस प्रॉपर्टी से, ठीक है, हाउस प्रॉपर्टी की इनकम होती है ना, उसमें उनको लॉस हो गया था। आ, जो किसको लॉस हुआ था, मिस्टर ए थे, उनका एक माइनर सन था, उसको लॉस हुआ था। तो जो लॉस का अमाउंट है ना वो किसका, मिस्टर ए या मिसेज ए, दोनों में से जिसकी भी हायर इनकम होगी वहाँ से सेट ऑफ करा दी जाएगी, मतलब उन उनसे रिकवरी कर ली जाएगी उस चीज़ को। तो ये आपका हो गया रिकवरी ऑफ टैक्स या clubbing of income. I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Clubbing of income क्लब जोड़ते ही क्यों है, उसके पीछे का इंटेंशन इंपॉर्टेंट है। लॉ मेकर ने इस सेक्शन को इंट्रोड्यूस किया इनकम टैक्स एक्ट में, उसके पीछे रीज़न था कि लोग इसी तरह से चीज़ों को, एसेट्स को, इनकम को ट्रांसफ़र कर करके टैक्स से बच रहे थे। तो इसीलिए कह दिया गया कि भाई इस तरह का अगर आप ट्रांसफ़र करेंगे तो उसको हम आप ही के हैंड में ऐड करके आपसे ही टैक्स ले लेंगे, हम उसको ट्रांसफ़र मानेंगे ही नहीं। तो that is all about clubbing of income. Wish you all the best. Thank you so much.